आप सभी दर्शकों का स्वागत है इस नई वीडियो में। आपके लिए लेके आए हैं एक्सक्लूसिव खबर rtn power के लिए। बहुत बड़ा कॉन्ट्रैक्ट के बारे में बात चल रही है, यहां पर बहुत कुछ बड़ा होने वाला है दोस्तों। हम बात करेंगे आगे आने वाले समय में rtn power का क्या फ्यूचर रहेगा। टेक्निकल एनालिसिस के बेसिस पर कुछ आपको कंक्लूजन बताया जाएगा और साथ ही साथ में इसका लॉन्ग टर्म का टारगेट बताया जाएगा। एक सावधानी देते हैं, ये एक पेनी स्टॉक है तो दो परसेंट से ज्यादा हमारा चैनल आपको इसको इन्वेस्ट करने के लिए रिकमेंडेशन नहीं करेगा। आइए चलकर शुरुआत करते हैं खबर से। सबसे पहली खबर जो है, RTN power solar energy division पे बहुत फोकस कर रहा है। इनकी जो सीईओ एमडी है उनके बारे में भी बात करेंगे और जो नया कॉन्ट्रैक्ट की बात चल रही है उसके बारे में बताते हैं। आइए चलकर सबसे पहले इनकी वेबसाइट को देखते हैं। तो it is one of the largest private player in power generation. इनके पास 5400 करोड़ मेगावाट की coal based thermal energy already installed है यहां पर, और इन्होंने अपने multiple phased thermal power plant लगाए हुए हैं। ये इनकी स्ट्रेंथ है। इसके अलावा जहां पर ये अपना बढ़ोतरी करना चाहते हैं वो है इनकी रिन्यूएबल एनर्जी। अगर आप बात करें अंजलि नेशियर जी की, तो ये बहुत डायनेमिक चेयरपर्सन एंड सीईओ इस कंपनी की, जिन्होंने इस कंपनी का बहुत बड़ा ट्रांसफॉर्मेशन किया है और इन्हें पता है आगे आने वाले समय में सोलर एनर्जी और रिन्यूएबल एनर्जी पर बहुत एम्फेसिस होगा। इन्होंने कहा है कि इनको इसकी कैपेसिटी को 300 मेगावाट करना है विद इन टू क्वार्टर टाइम, और इसके लिए बड़े कॉन्ट्रैक्ट मिलने की बात चल रही है इनको, ताकि गवर्नमेंट के इनिशिएटिव चलेंगे, गवर्नमेंट ऑफिसेस प्रेमिसेस में सारी की सारी सोलर एनर्जी कंजम्पशन होगी और उसके लिए इनको बड़ा कॉन्ट्रैक्ट मिलने की बात चल रही है। तो ये एक एक्सक्लूसिव खबर है हमारे चैनल के थ्रू, जिसके चलते हुए ये स्टॉक एक तूफान की तेजी में काम करेगा। अगर आपको नहीं पता है, अंजलि जी काफी टाइम से इसके साथ जुड़ी हुई हैं और इन्होंने इसकी कंपनी की पूरी कायापलट की है और इस कॉन्ट्रैक्ट के लिए बहुत बड़ी मेहनत कर रही हैं। यहां से आगे आने वाले समय में रिन्यूएबल एनर्जी गवर्नमेंट आने वाले समय में यहां से कुछ ना कुछ इनिशिएटिव लाएगी, जिसकी वजह से जो भी कंपनी आपका सोलर पावर में एंगेज्ड है उसको बहुत अच्छा कार्बन एलिमिनेशन के लिए रिवॉर्ड मिलेगा, टैक्स बेनिफिट मिलेगा। तो ये एक अच्छा ऑब्जेक्टिव है कंपनी के लिए। अब अगर फंडामेंटल देखें तो मार्केट कैप की दृष्टि से महज one hundred and one thousand and thirty eight crore की कंपनी है। उससे पहले आपको बता दें जो ये कॉन्ट्रैक्ट मिलने वाला है ये इनके लिए अगर मिल जाता है तो रेवेन्यू को कम से कम डबल कर देगा ऑन टू क्वार्टर बेसिस। तो ये बहुत बड़ी खबर रहेगी। फंडामेंटल की बेसिस पर ये एक पेनी स्टॉक है, स्मॉल कैप कंपनी की तरह से ट्रीट कर सकते हैं। तो दो परसेंट से ज्यादा हम यहां पर अलाउ नहीं करेंगे आपको इसमें निवेश करने के लिए। अब अगर आप इसकी सेल्स की फिगर देखी जाए तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर अभी सेल्स गिर रही है। पिछले क्वार्टर में एक साल पहले 500 करोड़ के आसपास थी, अभी ये 200 करोड़ के आसपास है। पर अगर प्रॉफिटेबिलिटी देखें तो प्रॉफिटेबिलिटी उन्होंने उस हिसाब से मैनेज नहीं कर पा रहे इतनी अच्छी तरह से। देखिए यहाँ पर 73 करोड़ का लॉस था, पर यहाँ पर कोई लॉस नहीं है। ऑलमोस्ट जितना प्रॉफिट है उतना ही ये एक्सपेंडिचर कर रहे हैं। इंटरेस्ट इनका थोड़ा सा एक प्रॉब्लमेटिक एरिया है जिसकी वजह से ये पेनी स्टॉक बना हुआ है। अभी इंटरेस्ट अगर ये डेप्ट को कंट्रोल करेंगे अपना तो आगे आने वाले समय में इसको ट्रिपल डिजिट तक जाने में कोई नहीं रोक सकता है। अब अगर हम आगे देखें कुछ और पैरामीटर टेक्निकल बेसिस पर, तो देखिए फंडामेंटल के साथ में आपको टेक्निकल भी मिक्स करना होता है। Please consult your financial adviser before investing in trading. अब अगर टेक्निकल एनालिसिस की बात की जाए तो इंट्राडे चार्ट के बेसिस पर इसने एक अपर सर्किट बनाया था, 20% का अपर सर्किट है। खुला दो, कल ये दो रुपए चालीस पैसे पर बंद हुआ था। यहां देखिए दो रुपए चालीस पैसे पर खूब भलो ट्रेड हो रही थी और यहां से फिर अच्छा अप मूव दिखाया है और करीब करीब एक बजे के आसपास तो पूरी ताबड़तोड़ तेजी के साथ इन्होंने ऊपर लेके गया है यहां से। तो ये एक अच्छा पैरामीटर है। और देखिए एक बजे के बाद यहां से अपर सर्किट लगा, फिर एक अपॉर्चुनिटी खरीदने के लिए, फिर ऊपर जाकर अपर सर्किट। और दिस इज वेयर यहां पर ये न्यूज आई थी ट्रेडिंग सर्कल में कि इनको एक रिन्यूएबल एनर्जी के लिए प्रोजेक्ट मिलने की बात चल रही है। अब अगर हम बात करें यहां से आगे क्या प्रक्रिया हो सकती है, बुलिंजर बैंड ने क्लियर कट बता दिया था कि आप मैं एक्सपेंड करने वाला हूं और देखिए यहां से एक्सपेंड करने के बाद दो रुपए से दो रुपए अस्सी पैसे तक आ चुका है। अभी भी इसमें जान बची है। और अगर हम देखेंगे यहां पर इसका आगे आने वाले समय में मैकडी की दृष्टि से इसने अक्टूबर 22 के आसपास ही एक बाय सिग्नल जनरेट किया था। उस टाइम पर वन रुपी एटी फाइव पैसे के आसपास ट्रेड कर रहा था और देखिए दो रुपए अस्सी पैसे तक ये पहुंच गया है। यहाँ पर एलिगेटर इंडिकेटर ने बहुत बढ़िया मुंह खोलना शुरू किया है, बहुत तेजी से ऊपर बढ़ेगा। और साथ ही साथ में अगर आप आरएसआई को भी देखें तो 67 के लेवल पर है, कोई ज्यादा तेज नहीं है। यहां पर आप चाहें तो इसमें और इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं अभी भी। दोस्तों हमारे पॉइंट ऑफ व्यू से जिस कंपनी में भी आपको रिन्यूएबल एनर्जी का हेल्प लगता है उस स्टॉक को आपको अपने पोर्टफोलियो में रखना है। आगे आने वाले समय में 2 से 3 सालों में ये स्टॉक मल्टीबैगर बनेगा। हमारे हिसाब से इसका टारगेट 10 रुपए का है। ये टारगेट बहुत जल्द अचीव होने वाला है, 2.5 साल भी नहीं लगेंगे इसको। और हमारे चैनल का रूल फाइव बाय फाइव आप हमेशा ध्यान रखना। दोस्तों स्टॉक मार्केट में लर्न करना एक हार्ड टास्क है। आपको अगर Day Trading में इंटरेस्टेड है और आप हमारे कस्टम कोर्स को डिजाइन को ध्यान में रखकर आपके लिए बनाया गया है, जिसमें आपको हैंड होल्ड कर कर ट्रेडिंग सिखाई जाएगी, गलतियां होंगी, गलतियों को फिक्स किया जाएगा और फिर आगे बढ़ा जाएगा आपके साथ में। अगर कोई क्वेरी है तो हमें मेल ड्रॉप कर सकते हैं। चार्जेस आर 8000 रुपीज। आपके लिए 4 वीडियो प्रस्तुत हैं। जय हिंद, जय भारत। आपका दिन मंगलमय हो। Bye guys.